नमस्कार, कक्षा नौ एक्सरसाइज 3.3 का प्रश्न नंबर दो आज हम करने जा रहे हैं। अक्षों पर दूरी का उपयुक्त एकक लेकर नीचे सारणी में दिए गए बिंदुओं को तल पर आलेखित कीजिए। हमें बच्चों कुछ बिंदु यहाँ पर दिए हुए हैं, इन्हें हमें कार्तीय तल पर दिखाना है। तो देखिए, ये सबसे पहले हमने एक कार्तीय तल बनाया है, जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं। मैं थोड़ा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। यह है वाई एक्सिस, जिसमें हमने शून्य से लेकर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ तक संख्याएं और नीचे की तरफ माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः, माइनस सात, माइनस आठ तक की संख्याएं दिखाई हैं। इसी प्रकार से यह क्षैतिज रेखा है, यानी एक्स अक्ष है, जिस पर शून्य के इस तरफ एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और इस तरफ को माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस आठ तक दिखाए हैं। तो ये हमारे पास कार्तीय तल हमने बनाया है। इस पर हम जो हमें सारणी में बिंदु दिए गए हैं वो हम दिखाएंगे। सबसे पहला बिंदु है माइनस दो आठ, इसका मतलब एक्स अक्ष पर देखना है माइनस दो, वाई अक्ष पर देखना है आठ। तो देखिए बच्चों, एक्स अक्ष पर माइनस दो, ये है एक्स अक्ष, इस पर यह है जीरो, इस तरफ को है प्लस वाली रकमें, इस तरफ को है माइनस वाली रकमें। तो माइनस दो, माइनस एक, ये है माइनस दो, एक्स अक्ष पर ये है देखिए माइनस दो, और वाई अक्ष पर देखना है आठ। तो ये माइनस दो है, देखिए वाई अक्ष ये वाला है, ये वाला है, इस पर ज़ीरो से ऊपर प्लस वाली संख्याएं हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और आठ। तो माइनस दो ये रहा, आठ ये रहा, ये कहाँ जाके मिलेंगे देखिए, ये यहाँ जाके मिलेंगे, यहाँ पे देखिए ये इस तरफ मिलेंगे, देखिए इस तरफ मिलेंगे ना। तो ये देखिए यहाँ पर इस बिंदु पर आकर मिलेंगे। इस बिंदु को हमने मार्क करना है और यहाँ पे साथ के साथ लिख देना है माइनस दो कोमा आठ। ये मैं पेन से कर रहा हूँ बच्चों, सिर्फ आपको ताकि दिखाई दे, आपने ये काम सारा पेंसिल से ही करना है। तो हमने सबसे पहले माइनस दो और आठ बिंदु जो है यहाँ पर निरूपित कर दिया है, आलेखित कर दिया है इस ग्राफ पर। इसके बाद जो अगला बिंदु है वो है माइनस एक कोमा सात, यानी कि एक्स अक्ष पर माइनस एक, वाई अक्ष पर सात। आइए देखते हैं। देखिए एक्स अक्ष पर माइनस एक, एक्स अक्ष पर यह है माइनस एक और ये एक्स अक्ष पर माइनस एक इधर है और वाई अक्ष ये है, इस पर सात, तो ये है सात। यदि हम दोनों को आगे बढ़ाएंगे तो ये कहाँ मिलेगा देखिए आके, यहाँ आके मिलेगा इस बिंदु पर। ठीक है बच्चों, तो यह बिंदु हो गया माइनस एक कोमा सात। ठीक है बच्चों, यह बिंदु।
इसके बाद तीसरा जो बिंदु है हमारे पास वह है x अक्ष पर शून्य, y अक्ष पर माइनस एक पॉइंट दो पाँच। तो देखिए x अक्ष पर शून्य यानी x ये रहा, ना ये इधर जाएगा ना इधर जाएगा, और y अक्ष पर माइनस एक पॉइंट दो पाँच। देखिए ये है माइनस एक, ये है माइनस दो। इन दोनों के मैं इसको थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाऊंगा क्योंकि ये दशमलव में हमारे पास बिंदु है। X अक्ष पर शून्य यानी ना इधर x अक्ष पर जाना है ना ज़ीरो से इधर जाना है, ज़ीरो पर ही रहना है। Y अक्ष पर है माइनस एक पॉइंट दो पाँच। पॉइंट दो पाँच का मतलब होता है एक चौथाई। तो देखिए ध्यान से, एक से लेकर दस तक होती हैं दस लाइनें, इनमें से बीच वाली होगी आधी, इसका भी आधा होगा एक चौथाई। ठीक है बच्चों, तो माइनस एक और माइनस दो के बीच में, माइनस एक और माइनस एक पॉइंट पाँच के भी बीच में बिल्कुल आधा, तो यानी एक लाइन, दो लाइन और तीसरी लाइन के बीच में, दूसरी और तीसरी लाइन के बीच में यह जो बिंदु है। ठीक है बच्चों, देख पा रहे हैं आप, एक लाइन, दो लाइन और दूसरी और तीसरी के बीच में यह जो बिंदु आएगा, यह बिंदु दर्शाएगा ज़ीरो कॉमा माइनस एक दशमलव दो पाँच को। ठीक है बच्चों, यही ध्यान से देखने वाली बात थी कि हमने यहाँ पर माइनस एक और माइनस दो के बीच में दस लाइनें हैं, उसका एक चौथाई दो पॉइंट पाँच होगा, तो हमने दो लाइनें और उसके बाद दूसरी और तीसरी लाइन के बीच वाला जो बिंदु है उसको हमने ले लिया है, मार्क किया है। इसके बाद बच्चों चौथा जो पॉइंट हमें दिखाना है वो है एक कोमा तीन। इसका अर्थ है x अक्ष पर एक, y अक्ष पर तीन। X अक्ष पर एक ये रहा, y अक्ष ये है, इस पर तीन ये रहा। ये कहाँ मिलेंगे आके? यहाँ पे ये रहा। तो ये बिंदु आ गया एक कोमा तीन, x अक्ष पर एक, y अक्ष पर तीन। अगला बिंदु है तीन माइनस एक, यानी x अक्ष पर तीन, y अक्ष पर माइनस एक। देखिए बच्चों, x अक्ष पर तीन, एक दो तीन ये, और y अक्ष पर माइनस एक, वो होगा नीचे की तरफ। तो ये आके कहाँ मिलेंगे? यहाँ, ये देखिए यहाँ पे आके ये x तीन y minus एक, ये आकर इस बिंदु पर मिलेंगे।
तो इस बिंदु का नाम लिख दीजिए एक्स तीन वाई माइनस एक, ये वाला बिंदु। तो देखिए हमें पांच बिंदु दिए गए थे, हमने उन पांचों को ही अपने इस कार्तीय तल पर आलेखित करके दिखा दिया है। आशा करता हूँ यह प्रश्न आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा। मैंने ग्राफ पेपर की मदद से पूरा प्रयास किया है, हर एक चीज़ को जूम करके आपको दिखाऊं ताकि आप उसको अच्छे से समझ पाएँ। आशा करता हूं आपको मेरा ये प्रयास अच्छा लगा होगा, समझ आया होगा। यदि आपको यह वीडियो अच्छे से समझ आया तो कृपया इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप मेरे बाकी वीडियोस भी देख सकें। धन्यवाद।